लखनऊ में CM Yogi Adityanath की अध्यक्षता में हुई Cabinet की बैठक में नौ प्रस्तावों पर मुहर लगी। Cabinet द्वारा लिए गए फैसले गन्ना किसानों के लिए बेहद अहम हैं। हरदोई में चीनी गन्ना निगम की जमीन यूपीएसआईडीसी को दी जाएगी। वहीं सोनभद्र में अब चार तहसील होंगे। ओबरा को नई तहसील बनाने का प्रस्ताव भी पास हो गया है।
मंगलवार को एक बार फिर CM Yogi Adityanath की अध्यक्षता में हुई Cabinet बैठक में प्रदेश की प्रगति के लिए अहम फैसले लिए गए। शाम को लोक भवन में हुई Cabinet बैठक में कुल नौ प्रस्तावों पर मोहर लगी है। फैसले प्रदेश की खुशहाली और प्रगति दोनों के लिए अहम हैं। Cabinet में इस बार सी ए जी रिपोर्ट का अनुमोदन किया गया है। Cabinet बैठक में कैग से जुड़े तीन प्रस्तावों को मंजूरी मिली है।
बिंदु है वो है सोनभद्र में ओबरा को नई तहसील बनाए जाने के संबंध में। ये वहां की लोगों की मांग रही है, क्योंकि काफी उस एरिया के जो क्षेत्र के लोग हैं वहां पर सदर तहसील जो है अभी ओबरा के से वो एक सौ चालीस किलोमीटर पड़ती है। तो सभी जनप्रतिनिधियों को कठिनाई भी थी, वहां के लोगों को कठिनाई थी। उसको देखते हुए ओबरा तहसील बनाई जा रही है। पहले तीन तहसील थी, अब ये चौथी तहसील सोनभद्र की बनती है। पहली तहसील रही जो है, तीन जो तहसील रही है वो रॉबर्टगंज, दुद्धी, घोरावल।
Cabinet बैठक में कैग से जुड़े तीन प्रस्तावों को मिली मंजूरी। फिरोजाबाद में तहसीलदार ने तीन बीघा जमीन नियम के विरुद्ध दी थी। हर साल दो फीसदी कटेगा तहसीलदार का वेतन। सोनभद्र में अब चार तहसील, नया तहसील बनेगा ओबरा। हरदोई राज्य चीनी मिल को परिवर्तन शुल्क। गन्ना विभाग की जमीन यूपीएसआईडीसी को दी जाएगी। यूपी राज्य संपत्ति विभाग की सेवा नियमावली दो हज़ार बीस का प्रस्ताव पास। व्यवस्थापक की नियुक्ति लोक सेवा आयोग से होगी। व्यवस्था अधिकारी के पचास फीसदी पद लोक सेवा आयोग से भरे जाएंगे। राज्य स्वच्छता मिशन पेयजल की ओर से ग्रामीण पेयजल की व्यवस्था। गिरते हुए पेयजल स्तर के लिए यूपी भूजल विनियमन दो हज़ार बीस को मंजूरी।
पहला विषय है कि जब से नमामि गंगे और ग्रामीण पेयजल एक विभाग नया गठित किया गया है, तो अब तक जो ग्रामीण पेयजल की धनराशि है उसका पूरा कार्य होता था आयुक्त ग्राम विकास के यहाँ से। अब उसमें संशोधित करके जो हमारा राज्य पेयजल और स्वच्छता मिशन के निदेशक हैं, अब उनके द्वारा उस राशि की स्वीकृति दी जाएगी और उनके द्वारा उसका संचालन किया जाएगा।
नहीं, केवल ग्रामीण पेयजल की बात करें। पहले ये हमारे आयुक्त ग्राम विकास के यहाँ से होता था, अब इसको संशोधित करके राज्य पेयजल एवं स्वच्छता मिशन के जो निदेशक हैं उनके द्वारा इस कार्य को संपादित किया जाएगा। दूसरा संशोधन यह हुआ है कि अभी तक जो ग्रामीण पेयजल के कार्यों की स्वीकृति होती थी वो ग्राम विकास के माध्यम से होती थी। अब उसमें समिति में परिवर्तन करके ग्रामीण पेयजल जो राज्य स्तरीय समिति कार्यों की स्वीकृति के लिए एक समिति का गठन इस विभाग के द्वारा किया जाएगा।
Cabinet द्वारा लिए गए फैसले गन्ना किसानों के लिए अहम हैं। हरदोई में चीनी गन्ना निगम की जमीन यूपी एसआईडीसी को दी जाएगी। सरकार द्वारा चीनी और गन्ना उद्योग को बढ़ावा देने के लिए ये अहम फैसला माना जा रहा है। वहीं सोनभद्र में अब चार तहसील होना जहां अधिवक्ताओं के लिए खुशी की खबर है, तो वहीं न्याय प्रणाली को और भी ज्यादा मजबूत करने वाला निर्णय। उम्मीद यही है Cabinet के फैसले Uttarpradesh को उत्तम प्रदेश बनाएंगे, जिसके लिए सूबे के मुखिया लगातार प्रयासरत हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, Hindi Khabar.